नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, पूरे 90 सालों के बाद 24 फरवरी 2024 दिन शनिवार को दिखेगा माघ पूर्णिमा का चांद। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से 12 राशियों में से चार राशि वालों की लगेगी लॉटरी। ये चार राशि वाले होंगे माला माल। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से पूरे 90 सालों के बाद 24 फरवरी 2024 दिन शनिवार को पूर्णिमा के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग महालक्ष्मी योग में अब 12 राशियों में से चार राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। दोस्तों, इन चार राशि वालों के इस दिन यानी माघ पूर्णिमा के दिन लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। स्वयं धन की देवी माँ लक्ष्मी अब इन चार राशि वालों के घर इस दिन यानी पूर्णिमा के दिन पधार रही है, जिससे अब इन चार राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट मिटने वाले हैं। अब इन चार राशि वालों के जीवन में माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियाँ, जिससे अब इन चार राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, ये चार खुशकिस्मत और भाग्यशाली राशियां कौन सी है जिनकी 24 फरवरी 2024 दिन शनिवार को माघ पूर्णिमा के दिन महालक्ष्मी योग बनने से लॉटरी लगने वाली है। ये चार राशि वाले इस दिन मालामाल होने वाले हैं। यूं कहें कि स्वयं विधाता भी अब नहीं रोक सकते। अब इन चार राशि वालों को मालामाल बनने से, करोड़पति बनने से माघ पूर्णिमा के दिन। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको उन्हीं चार खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। बिल्कुल भी इस वीडियो को आप मिस ना करें, क्योंकि ये वीडियो इन चार राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। वीडियो शुरू करें सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, माँ लक्ष्मी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अभी करें, कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी अवश्य लिखें, जिससे माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। दोस्तों, आपको बता दें, माघ माह में पड़ने वाली पूर्णिमा तिथि माघ पूर्णिमा कहलाती है। धार्मिक और आध्यात्मिक दृष्टि से माघ पूर्णिमा का विशेष महत्व होता है।
इस दिन स्नान, दान और जप करना विशेष फलदायी माना जाता है। माघ माह में चलने वाला ये स्नान पौष मास की पूर्णिमा से आरंभ होकर माघ पूर्णिमा पर खत्म होता है। माघ पूर्णिमा को माघ मास का अंतिम दिन माना जाता है। इसे माघी पूर्णिमा के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन पवित्र नदियों में स्नान करना बहुत पुण्यकारी माना जाता है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माघ स्नान करने वालों को भगवान माधव की कृपा प्राप्त होती है। उन्हें सुख, सौभाग्य, धन, संतान और मोक्ष की प्राप्ति होती है। आपको बता दें कि पंचांग के अनुसार 23 फरवरी 2024 को दोपहर तीन बजकर छत्तीस मिनट से पूर्णिमा आरंभ हो जाएगी और 24 फरवरी को शाम छः बजकर तीन मिनट पर पूर्णिमा समाप्त हो जाएगी। उदया तिथि के अनुसार माघ पूर्णिमा 24 फरवरी 2024 को मनाई जाएगी। स्नान दान का शुभ मुहूर्त सुबह पाँच बजकर ग्यारह मिनट से लेकर सुबह छः बजकर दो मिनट तक रहेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि माघ पूर्णिमा पर स्नान, दान, हवन, व्रत और जप किए जाते हैं। इस दिन भगवान विष्णु का पूजन, पितरों का श्राद्ध करने के साथ गरीब व्यक्तियों को दान देना बहुत शुभ माना जाता है। माघ पूर्णिमा के दिन प्रातःकाल सूर्य उदय से पूर्व किसी पवित्र नदी या जलाशय में स्नान करना चाहिए। इसके बाद सूर्य मंत्र का उच्चारण करते हुए सूर्यदेव को अर्घ दें। अब व्रत का संकल्प लेते हुए भगवान मधुसूदन की पूजा अर्चना करें। मध्यकाल में गरीब व्यक्ति और ब्राह्मणों को भोजन कराकर दान दक्षिणा देना चाहिए। विशेष रूप से काला तिल दान में देना चाहिए। माघ माह में काले तिल से हवन और काले तिल से पितरों का तर्पण करना चाहिए। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार माघ माह में देवता पृथ्वी पर आते हैं और मनुष्य रूप धारण करके प्रयाग में स्नान, दान और जप करते हैं। इसलिए इस दिन प्रयाग में गंगा स्नान करना बहुत शुभ माना जाता है। इससे व्यक्ति की समस्त मनोकामनाएं पूर्ण होती है और मोक्ष की प्राप्ति होती है।
दोस्तों, अब बात करते हैं उन चार राशि वालों के बारे में जो कि इस दिन यानी कि पूर्णिमा के दिन माँ लक्ष्मी योग दुर्लभ महाशुभ संयोग बनने से चार राशि वालों की लॉटरी लगने वाली है। ये करोड़पति बनने वाले हैं, धन से मालामाल होने वाले हैं। ये चार राशि वाले यूं कहें कि स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते इन चार राशि वालों को पूर्णिमा के दिन करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से। तो चलिए शुरू करते हैं। कौन सी है वो चार भाग्यशाली राशियां जिन पर माता लक्ष्मी बहुत प्रसन्न है, मेहरबान है और दोनों हाथों से धन की वर्षा करने वाली है। अब इन चार राशि वालों पर तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, माँ लक्ष्मी को धन की देवी कहा जाता है। सनातन धर्म के शास्त्रों और पुराणों में वर्णित है कि यदि किसी पर धन की देवी माँ लक्ष्मी की कृपा हो जाती है तो उसके घर कभी धन और वैभव की कमी नहीं होती। लेकिन क्या आप इस बात से परिचित हैं कि माँ लक्ष्मी का स्वभाव बेहद चंचल माना जाता है? ऐसा कहा जाता है कि धन की देवी माँ लक्ष्मी एक जगह टिककर नहीं रह पाती। यही वजह है कि मनुष्य के जीवन में धन संबंधी उतार चढ़ाव हमेशा आते ही रहते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय भी करते हैं। धन की देवी को प्रसन्न करने के लिए लोग तमाम प्रकार के उपाय करते हैं, जिससे माँ खुश होकर व्यक्ति को मालामाल बनाती है। दोस्तों, आज के समय में इंसान को कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। इसका सबसे पहला कारण आर्थिक तंगी है। इसके अतिरिक्त मनुष्य के जीवन में ऐसे उतार चढ़ाव ग्रहों की चाल से भी निरंतर होते रहते हैं। इसलिए मनुष्य हमेशा से ही भविष्य को लेकर काफी उत्सुक रहते हैं। इसी क्रम में इस बार विशेष महासंयोग बन रहा है, जिसमें माँ लक्ष्मी अब 12 राशियों में से चार राशियों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है और इन पर अपनी कृपा दृष्टि बरसाने वाली है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, जैसा कि हमने बताया है कि मनुष्य के जीवन में ग्रहों की चाल का बहुत बड़ा महत्व होता है। इनकी चाल से सीधा हमारे सामान्य जीवन पर असर पड़ता है। कभी कोई ग्रह किसी राशि के लिए खुशियां लेकर आता है तो कभी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ता है। इसी क्रम में इस बार महालक्ष्मी इन चार राशि वालों पर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। यूं कहें कि इन चार राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। दोस्तों, ऐसा संयोग जीवन में कभी-कभी ही आता है जिसमें महालक्ष्मी अब चार राशियों पर अपनी कृपा बरसाने वाली है। दोस्तों, अब इन चार राशि वालों के जीवन में माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियों की प्राप्ति होने वाली है। जिन राशियों पर माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा होने वाली है, उन सब भाग्यशाली राशियों में पहली राशि है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी आप लोगों के जीवन में बड़ा परिवर्तन लाने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपके लिए समय अत्यंत शुभ रहने वाला है और माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपको धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है। धन संबंधित अनेक प्रकार के लाभ आपको प्राप्त होने वाले हैं। धन प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से प्राप्त होने वाले हैं। माँ लक्ष्मी स्वयं आपके घर पधार रही है। आपकी झोली अब खुशियों से भरने वाली है। जल्दी ही आप सारी कठिनाइयों का सामना कर पाएंगे और आप अपने जीवन में सफलता प्राप्त करेंगे। आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपका जीवन सुखमय बनेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त होने वाली है। कन्या राशि वालों, कहना गलत नहीं होगा, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपके जीवन में खुशियों का भंडार आने वाला है। माँ लक्ष्मी अब आपके जीवन में खुशियाँ भरने वाली है। आपके जीवन में अब आपको अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वो है मेष राशि। मेष राशि वालों को बता दें, आपकी कुंडली में जबरदस्त माँ लक्ष्मी का योग बन रहा है। ये संयोग कभी-कभी ही बनता है, जिसके कारण आपको माँ आपके लिए माँ लक्ष्मी की आप जल्दी ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा पूरी तरह से बदल देंगे। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी की कृपा से समय बहुत ही उत्तम रहने वाला है। आप जल्दी ही किसी ऐसे व्यक्ति से मुलाकात करेंगे जो आपके जीवन की दशा पूरी तरह से बदल देंगे। जी हाँ दोस्तों, अब आपके जीवन में सुख सुविधाओं की कोई कमी नहीं रहेगी। आपके किस्मत में माँ लक्ष्मी की कृपा से ऐसा बदलाव आएगा कि आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। आपको व्यापार में भरपूर लाभ मिलने वाला है। जो लोग व्यापार करते हैं उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा। आपको हर जगह से अब लाभ ही लाभ मिलेगा। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं या नौकरी की तलाश में हैं, उनकी मनचाही इच्छा पूरी होगी, उन्हें मनचाही नौकरी मिलेगी और तरक्की भी मिलेगी। प्रमोशन, वेतन वृद्धि के भी योग हैं। मेष राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होने वाले हैं।
साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं और उनको माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से संतान प्राप्ति का भी सुख मिलने वाला है, कहना गलत नहीं होगा। माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से मेष राशि वालों अब आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ आने वाली है। अब आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन होने वाला है। माँ लक्ष्मी स्वयं आपकी झोली खुशियों से भरने वाली है, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें, माँ लक्ष्मी अब आपके ऊपर बहुत अधिक प्रसन्न हो गई है। आपके ऊपर माँ लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा बन रही है, जिसकी वजह से आपके घर में सुख समृद्धि आएगी और पैसा बढ़ेगा। अधिक धन लाभ अब आपको होने वाला है। कुंभ राशि वालों जल्दी कोई नया काम शुरू कर सकते हैं, जिसमें आपको सफलता प्राप्त होगी और आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा और आपके घर परिवार में शांति बनी रहेगी। आपको बता दें, कुंभ राशि वालों जो लोग व्यापार करते हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा मिलने वाला है। उनका व्यापार दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा। साथ ही साथ जो लोग विदेश में जाकर नौकरी या पढ़ाई करने का सपना देख रहे हैं तो वो सपना उनका जल्दी ही पूरा होगा। माँ लक्ष्मी की कृपा से आपके सभी काम बहुत आसान तरीके से पूरे होने वाले हैं। आपकी सालों साल से रुके हुए काम अब सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको हर जगह से अब कुंभ राशि वालों लाभ मिलने वाला है। माँ लक्ष्मी की जबरदस्त कृपा आपके ऊपर बन रही है। यूं कहें कि आपको जल्दी ही अब लॉटरी लगने वाली है। कुंभ राशि वालों माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब आपको अनेक प्रकार के धन लाभ प्राप्ति के योग बन रहे हैं। आपके जीवन में अब बड़ा परिवर्तन होने वाला है, जिससे आपकी खुशियों का ठिकाना नहीं रहेगा और आपका जीवन बदल जाएगा। जी हाँ दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि वालों को बता दें कि माँ लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके ऊपर बन रही है, जिससे आपको बहुत ज़्यादा आर्थिक लाभ होगा और इसके साथ ही पूर्व में की गई आपकी मेहनत का परिणाम अब आपके सामने आएगा। व्यवसाय में आपकी योग्यता का प्रदर्शन अब सभी लोग देखेंगे। तुला राशि वालों, अब आप देखिए कि आपके जीवन में बड़ा परिवर्तन हो रहा है। जी हाँ दोस्तों, माँ लक्ष्मी आपके जीवन में अब ऐसा परिवर्तन लाने वाली है जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा।
आपके जीवन में अब खुशियां आने वाली है। जी हाँ दोस्तों, आपका व्यापार दिन दुगना रात चौगुनी तरक्की करेगा। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। आपको मित्रों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। लक्ष्मी योग के कारण जबरदस्त कमाई होगी। अब आपको अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ तुला राशि वालों प्राप्त होने वाले हैं। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वो योजना इनकी अवश्य सफल होगी। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति के इच्छुक हैं उन पर संतान प्राप्ति का सुख मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, अब माँ लक्ष्मी का आशीर के आशीर्वाद से आपको हर जगह से लाभ ही लाभ मिलेगा। नौकरी करने वालों को नौकरी में पदोन्नति और वेतन वृद्धि के भी योग हैं। जो लोग नौकरी की तलाश में हैं उन्हें मनचाही नौकरी प्राप्त होने वाली है। कहना गलत नहीं होगा। तुला राशि वालों, माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से आपकी सभी इच्छाएं अब पूर्ण होंगी। समय अब पूरी तरह से आपके पक्ष में रहेगा। जी हाँ दोस्तों, ये है वो भाग्यशाली राशियां जो माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब धन से मालामाल होने वाली है। यूं कहें कि इन चार राशि वालों को करोड़ों का धन मिलने वाला है। ये चार राशि वाले मालामाल होने वाले हैं। इन चार राशि वालों को माँ लक्ष्मी के आशीर्वाद से इनके जीवन में अनेकों प्रकार का लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होगी, जिसे इन राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, माँ लक्ष्मी का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। दोस्तों, आपसे अनुरोध है, आप कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से जय माँ लक्ष्मी ज़रूर लिखें और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। जय माँ लक्ष्मी।